आज हम आप सभी लोगों के लिए एक मेराथन क्लास लेकर आएं क्लास में हम लोत कमप्लीट करेंगे क्लास को फिजिस का परहमे चेप्टर को पूरी तरह से कंप्लिट करेंगे सबसे परने हम लोग परहमे चेप्टर की थेरी ли adhere के बाद ऑध बरहमे चैप्टर से जो भी important questions आप सभी के board exam में बने हैं परने theory को complete करने के बाद उन सभी questions को देखेंगे आगे जो question बन सकते हैं जो guess question है उन्हें भी देखेंगे और last में हम लोग निमेरिकल करते हैं पूरे chapter को एक साथ complete करेंगे क्या आज का यह lecture बरहमे चैप्टर का एक त करना अपने से लिखी चीजहें लंबे समय تक याद रहती है हलांकि मैं यहां पर बकेटे बताऊंगा कैसे लिखना कैसे नहीं लिखना सभी चीजों को ठीक है तो गायश चलिए लेक्टर को start करते हैं लेकिन सबीच करने से पहले मैं सभी से कहना चाहँगा की बास सभी नुमर 12 का वन साथ लेक्चर को ठीक है तो आप सभी लोग हैडिंग डालेगा इस चैप्टर का नाम है चैप्टर नमर 12 चैप्टर 12 परमाण। यह आपके चैप्टर का नाम है ठीक है हलाकि एक में दिखाई नहीं दे रहा है ठीक है इस थ्वावन लीचे लिखना पड़ेगा है है चैप्टर ट्विल सालों के पेपर को और ट्रेंड को देखा जाए पिछले तीन से चार सालों के ट्रेंड को देखा जाए तो आप सभी के बोड एक्जाम में सबसे पहली बात इस चैप्टर से एक आपजेट्टी पूछा जाता है आपके बनते हैं किसी किसी सेट में आपको आपडियु देखने को मिलेंगे दुसरी बात यहां पुछा जाता है है उसका दो से तीन अंक होता है और जो फिस 시क्रान के होताई मिरसा कि यह आपका यहां को पूछा जाता है तो कुल मिलाकर यहां से देखा जाए तो पांच से च्छांग की कोशन पूछी जाते हैं कभी कभी साथ आठ अंक के भी पूछे गए है चैप्टर इप्वाटेंट है महत्पूर्ण है इसे आप लोग ध्यान से पढ़िएगा समझे कि या समझे सभी लो इसे ध्यान से पढ़िए दूसरी बात यहा है कि चीजों को समझते हुए चलिएगा अब जो चीज़े मैं कहूंगा कमेंट बाक्स में बराबर कमेंट करते हुए चलिए चलिए तो इससे आपकी चीज़े लंबे समय तक याद रहेंगी ठीक है चले श्ट हलाकि जो 11 पढ़े होंगे उनको class 11 पर चैप्टर नमर वन chemistry का चैप्टर वन में यह सबी चीजे पढ़ा दी जाती है नहीं पढ़े होंगे तो बात अलग है तो फिर से आपको आज पढ़ना पढ़ेगा तो class 11 की chemistry के चैप्टर नमर वन में यह चैप्टर है वहां पर आपको अब करें फरी करें या फिर आप किसी एर पोसट की प्रप्रियशिंगा करें यह चैप्टर त Ms. limited देंगे आप निमेकल बेसिक लेवल के पूछे जाते जाता कठी नहीं होते हैं अगर आप लेक्षर को अच्छे देखें तो निमेकल अपने आप हो जाएंगे ठीक है तो चलिए इस्टार्ट करते हैं आपका यह चैप्टर ठीक है इसमें जब जे पहले हम लोग जानते हैं कि आपको जानना चाहीं तकी परमाडू परमाडू की जो इस्ट्रेक्चर होती है थीगर जो होता है परमाडू अवाज होगला सहीचे जा रही ने आप लोग पास कि बतादो एक बार अवाज ओगला सहीचे जा रही न। कि और भी कि परमाडू की बात करें तो बात या आति कि परमाडू किसे मिलके बने होते हैं तो परमाडू आपको यह पता होना चाहिए कि इरटान, प्रोटान मलब इसी सब YEAR को वर्लाप पर्माडव आपका एक हो यह दो चीज दू अलग-अलग तो यहां पर बात आथे है कि यहां पर पर्मारु के बारे मैं न पड़किए पर्मारु की संदचना के बारे में पड़ेंगे पर्माडू गेदों की तरह है पर्माडू आपके मुबाइल की तरह है कि पर्माडू का आकार जो है कैसा पर्माडू होता है और कैसे इस्टेबल होता है यह सभी चीजों के बारे में पढ़ेंगे हम लोग समझे तो पर्माडू के बारे में हम लोग पढ़ेंगे पर्माडू की संद्चना पर्माडू की स्टक्चर पर्माडू की बारे में हम लोग इसे समझेंगे ठीक है तो पर्माडू की बात करें तो पर्माडू जो होता है ठीक है इसके भी से में सबसे पहले डाल्टन ने बता जाता है तो पर्माडू के बारे हम लोग पढ़ेंगे पर्माडू की सनुच्छना के बारें पढ़ेंगे जैसे आप हैं तो आपका बाल कैसा है आपका हेर इस्टाल कैसा है आपका चेहरा कैसा आखे कैसे है दिली ली आखे कैसे आखे तो यह सभी चीजे तो यह सभी चीजें अब करना है जानना चाहिए तो आपको किसी को बताना होगा जिसे मान लिए आपको कोई देखने आया देख socio न पर यह थैं तो वहba दो कैसा है और किस तरह से टीबल होता है यह सब है अलागला psychologist आफेजान को अपको हां थिखाय है यह दोनों छीजेंगे सिधान दोनों लोगों के सिधान को पढ़ना है यह सवी चिया आपको यह चैप्टर में कप्लीट करना है ठीक है या अधिन गलना रबर रडर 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 फोड का परमाडू बाड़ ठीक है रडर फोड रडर फोड का परमाडू माडर कैसा होता है किस तरह से काम करता है ध्यान देना से बिलोग skirts परमाडू माडर कैसा होता किस तरह से काम करता ध्यान देना यहां फे कि जो परमाडू कोई परमाडू होता है इसको बताया इसके लिए उन्होंने क्या किया एक तरह से काम लिए आलफा की अलफा तरह का यूज की आप लोगने पढ़े फ़िए पढ़ें पढ़ें इसे किसका यूच कियाth । इन्होंने आल्फा किलर का यूच कियाल पात्र को श्री उत्त से सव पत्र यह पत्रर होती स्वड़ पत्र स्वड़ पत्र से इन्होंने अलफा किरण को क्या गुजा रहा तो क्या हुआ कि कुछ किरणे सीधे निकल गई सीधे सीधे पारोंगी अब सीधे किरण कैसे पारोंगी कब पारोंगी जैसे आप जाओगे कहीं पर चोरी कर निकले चोरी करके सीधे कब निकल ज नमर्द दो कंडिशन इसमें क्या आता है इसमें नमर्द दो कंडिशन आता है कि कुछ किर्ड जाती है अंदर लेकिन वापस लोड कर इसी तरह से चली आती है इसका मतलब क्या यहां पर कोई बुस्टंडा खड़ा होगा तभी तो वापस इसके प्रगास नहीं कर पायोंगे आएज खड़ा हो गया चोरी कैसे करोगे कैसे जाओ नहीं जाओ लोट के चले आओ जान बची तो लाकोगा जान बच गई तो हो गया ना मुश्टंडा इसका मदब यहां पर कोई ने कोई है ठीक है तीजरी बात क्या है यह पर चारा गया और यहां पर मुश्टंडा को दे किदे निकल गई कुछ निकिड में वहां पर चलिया और ने कुछ किड़े कुछ एंगल पर आप और यहां प्रक्रियृत हो गई है कि बात समझे कि तो तो तीन कंडिशन ते पर ने पाया सुफमि Communist हरा को तो यहाँ पर दिया यह तो सभी लोग लिखिए मैं बता रहा हूं क्या लिखना है तो यहां पर क्या है यह तो मैंने स्वर्पद जिल्ली के लिए करा ठीक है उन्होंने क्या किया इसी परमाणू पस्ति नाभिक के कारण यह सभी चीज़े बता है सब्सक्राइब अए lets pass कराते है by the PD आ नोचिछ चली जाटी एं क्या यहां रहा वापस लोट आ रहा है स्मझ में आरा है कोई किसी को डाउट नहीं है अरे बताओ कोई किसी को डाउट नहीं है और जो नहीं क्लास में उनको जाब फोनोगरा करके बुला लो सबी लो तो उनको पर लगे क्लास ही नहीं हुई थी कि देख रहे हो कि इस्साम को आएंगे क्लास करो सिवान स्पांडे अभी क्लास करो लास्ट में बाते होंगी ठीक है क्लास करो कि अब अब फो फो अब अब तो आपको डाउट नहीं लिखना डाये अपने डाउट को लिखना मैं मैं सबका देखता हूं कमेंट पहली बात दूसरी बात अगर डाउट लिखो तो आपके कमेंट को मैं नहीं दूखुआ ठीक मुझा तीसरी बात कि अठी से पढ़ेंगे कोई डाउट ही नहीं हुआगा अभी पढ़ाएं क्या कि डाउट हो जाएगा दर कि पढ़ा रहा है कोई बीमारी हुमारी हो गई क्या आपको कि यह कौशी बीमारी है कि पढ़ा पीजित रहे हैं डाउट कमिश्टिक हो आ रहा है इनको देखो इनको नम्रता क्या हो गया आपको कि आपको डाउट है कि यह कमिश्टिक पर यह कमिश्टिक पढ़ रहे हो आप कि अधिया भरा गया मेरा ठीक है यह ब्लैक में भरने हो जाएगा कि या बताओं आप लोगों को हाँ कि अधियोगों कि शुरू करते हैं ठीक है नोने क्या बता है तिन सिद्धान ता कुछ किलरच शीरे वापस निकल गई पास कर गई क्या यहां पर गई और यह टकरा का कुछ एंगल पर गुम गई और कुछ किलर प्रार कि नहों में लिखेगा सभी लोग फर्माडू की सनरचना जानने के लिए लाड लाड रडर फोड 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 1911 में एक प्रयोग क्या एक प्रयोग क्या एक लिखना जबी लूग में अंधिन गदर्स का लिया इस प्रयोग में ईसापर्योग में प्रयोग। पोलोनियम का यूज क्या हो इस प्रियोग में उन्हों नामक नामक रेडियो एक्टिव धातु का प्रियोग किया और और उसे कहां से पास किया और उसे स्वड पत्र जिल्ली से पास किया उसे क्या किया स्वड पत्र जिल्ली से पास किया ज्यां से सुना पर्माणू की संद्धना जानने के लिए लाड डडर फोड में 1911 में प्रियोग किया इस प्रियोग में प्रियोग में प्रियोग प्रियोग के प्रियोग के अधार पे प्रियोग के आधार पे आदार पर यह तीन निश्कस के राप्त हूआ अब कौन से तीन इश्कस प्राप्त हुआ उसको लिखेंगे उस प्रयोग करत नहीं क्या किया और उट इसनाव उन्यूनरे तीन जैस्ट जानेगे तेन में अपको याद करने वाली बात यह पर्लोनियण नामक में और इसे पूछ ने भाता अब्तिक है वहिब कई आप किस आथा व्रेडियोट को किया रुसक्त किया था था समझें कशी कोई डाउट नहीं ने तब चले तीनों बातों को लिखते हैं जो हमने आपको समझाया भी कि कुछ किलर्ड क्या होती है वापस चली जाती है और पासकर जाती है और कुछ कुछ है एंगल पे विवर्तित हो जाती है यह तीनों पॉइंट को हम लोग लिखेंगे ठीक है तो सभी लोग लिखेगा पहले सिद्धान्त उन्हें पहला क्या प्राप्त किया अब मैं सिद्धान्त इसके नीचे मैं बता रहा हूं मैं इसको रब करके लिखा रहा हूं ठीक ह ध्यान देना सबसे पहला सिद्धान्द ध्यान देना सबसे पहला सिद्धान्द क्या है कि जब अधिकांस अलफाकड यहां पर क्या पॉलोनियम नामकदार्श से अलफाकड को इस पर अप्तित किया तो लिखना सभी लोग पहला वला सिद्धान्द कि अधिकांसलफा कड़, स्वल पत्र जिल्ली से और पार बिना प्रभावित हुँए सीधे चली जाती है अधिकांसלफा कड़ स्वल पत्र जिल्ली से क्या होती है बिना प्रभावित हुएśniejist हुए आर पार पार चली जाती है बिना प्रभावित हुए सीधे आर पार चली जाती है अधिकांस अलपाकड ऐसे करते है अधिकांस अलपाकड स्वड़ पत्र जिली से बिना प्रभावित हुए सीधे निकल जाती है अधिकांस अलपाकड ऐसे होते है इससे क्या आपको पता निकलता है इससे क्या पता चलता है कि क्या ना भी या इससे क्या पता चलता आपको कि परमाड़ों में अधिकांस अस्तान खाली होता है खोकला होता है क्योंकि खाली अस्तान से ही जब पास करेंगे मैंने आपको मुष्टंडा वाली का नहीं होता है न सीठे जाओगे चले जाओगे लेकिन बीच मुष्टंडा है कि आप वापस लोड़ा होगे तो लिखना सभी लोग इससे या पता चलता है इससे यह पता चलता है यह पता चलता है कि इससे यह पता चलता है कि परमाणू में में अधिकांस रिक्त अस्थान होता है अस्थान होता है फरमाणू क्या होता है अधिकांस अस्थान क्या होता है रिक्त होता है बताएए पिच्चर नहीं आता मतलब तरिश्य सबंभना आछाव क्या बिना परवाईत हुए इस बीच से सीधे क्राव्ट कर गई इसका क्या मतलब कि यहां पर तो खाली अस्थान रहा होगा और यह पर कोई मुश्टंडा हो रहा होता तो सीधे वापस चले आये होते है ना समझ में आ रहा है तो सीधे क्या हुआ क्रास कर गया यहां से बाहर चला गया अधिकांस कुछ किया हुए इस नाभिक से टकरा कर वापस चले गए वह तो जिन जुझ गया उनका बाता लगए ठीक है लेकिन पहले नमर पर यही पॉइंट आपको समझता है कि रधर फोड नहीं बता था कि अधिकांस जो अलफा कर थे पर माडसे सिदे कर गये सिदे क्या हुए क्रास कर गये ठीक है रुषरा उन्होंने बताया कि sais त्षावसे बताइब सब्सक्राइब नाइंट या फिर अधिक कोड़ पर यहां से र्यान देना या तुस्तिए ऐसे चले गए या फिर अधिक कोड़ पर क्या हो गया इनका प्रक्रिडन हो गया ठीक है तो लिखना कुछ अलपा कर कुछ अलपा कर क्या हुआ नाइंटी डिगरी या फिर अधिक कोड़ पर अधिक कोड़ पर क्या हुए प्रक्रिडित हो गए प्रक्रिडित हो गए है हो गए इससे क्या असपस्त निकलता है क्या निसकस निकलता ध्यान देना जब प्रक्रिडित हो गए प्रक्रिडित होने का मतलब क्या हुआ यानि इसका यहां मतलब यह हो गया कि वहां पर कोई न कोई प्रमाडू उपस्तित है इसका मतलब यहां पर कोई न कोई चीज उपस्तित इसलिए तो उसको शूट कर निकल गया बाहर यहां पर देखिए यहां से गया ऐसे निकल गया कि वह है तो हमीन हो तो इसका मतलम निकलता है इसका मतलम निकलता है कि अधिकांस दवमान में कि पर्माणू के अधिकांस भाग में क्या होता है verdict पीन में कोई द्रवयमान उपस्तित होता है कि इसी होता है को जान भी कुछ सीधे पास कर गई इसका मतलब यह इंकनल और कि इसका मतलब कि यहां पे कोई यह कोई नगल न क्री से ना के अपर निचे चल गया गया है कि इसे ना कृइन क्या चीज़ रे कव्षम estoy यहां से गई और इसकी टाकर के वापस चले गई अब तक क्यों को यह पता हो यह पता है अलफा कड पर कौन सा आवेश होता है यह प्लस आवेश होता है प्लस हावे सुता है प्लस हावे सुता है बिलकुल दो की लिटान है। यहां पर प्लस रख दिया जाएenne हैं पहले शेप्र manifest पड़े होंगे हैं जैए इस नहीं क pencils दूर बागा इसने पतिकर्ष carbohydrate होगा यहां परonly कंड गया और यहां व्हुंतात मतलब होता है फिसमूज है इसका क्या मतलब होगा कि कुछ अलफाइकर अपने मार्से वापस लोटाते हैं लिखना कुछ अलपाकड क्या हुए अपने मार्ग से वापस लौट आते हैं कुछ अलपाकड क्या होते हैं अपने मार्ग से वापस लौट आते हैं ना जाकर वहां से लौट आते हैं इसका क्या मतलब हुआ इसका मतलब यह हुआ कि वहाँ पे यहां पे यहां मतलब क्या हुआ यह कोई न कोई था अपुं स्यूद्ध को ठीं सिदान तक को आगया वगा मुझे उमीद है नहीं जो कि आपको नया पढ़ना है जोकि आपने पहले प्रति प्रकास में प्रक्रीडित होने वाले अलफा कड़ों की संख्या कि प्रति प्रकास में प्रक्रीडित होने वाले अलफा कड़ों की संख्या क्या हो दिये जानते हैं अगर मालिए थीटा कोड़ पर प्रक्रीडन होता है थीटा कोड़ पर प्रक्रीडन होता है अगर थीटा कोड़ प्रक्रीडन होता है तो प्रक्रीड होने वाली प्रकास कीड़ों की संख्या जो होता है यह न यह प्रपोस्मल होता हुआन अपान साइन थीटा वाइट टू के कि यहां र bleach फेश होता है एक सी दांत आपको इस्टा पढ़नी है समझें सब् us you कि एक प्राइज तेच्सिंदाओं आपको याद करना था की पहला सिद्द से निकले से जोन पार्टिकल जो करती सीध nehme निकल गए कुछ टकर होके इस से अंगल पर चले गए तीसरा क्या था वापस लोट गए चौता क्या था यह जो गए है कितने लोग वापस यह टकर होके वापस गए अगर उनकी संख्या ग्याद करना तो यह इस इकॉल टू प्रपोशनल टू और पांस साइन पार फोर ठीटा यहां पर ठीटा है यह यहां पर यहां से यह एंगल बनाता है कि समझे सभी लोग इसके आगे चले चले इसका आगे इसके आगे चले बताएए इसके आगे चलते हैं यह तो आलफा करण की बात हो गए इसको हम रब करते हैं इसके आगे चलते हैं इसके आगे दो-तीन चीजा और इनके बारे में पढ़नी है और यह कोशन कैसे आता है मैं आपको बताने जा रहा हूं भी पहली बात तो आपज झाल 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 यहां साचिन मिस्साétais अप्लेट होगा पड़ाई नहीं करोगे अप्लोड भगा पिटेखे अब क्या करना है तो तीन चीजें आपको समझना है तो थिन आपको सम жив Script समयंदा चीज़ा सवच्ट कि नाविक का आक ँदा क्या होता हम उन्हां ने जो तो बता यहां पर जहां से यह दे क्रियर जी से आपको वांपस यह ऀया रहे थे तो क्या आ यह यह ज़े नाविक यह दिन कर्या हागत है यह पहली बात कि यहां से यह तकर होके वापस लोटाता है उन्हों नहीं यह बता है दूसरी बात एक निमेरकल आपके जावे बनता है अवरेन्हां से आपको मिल भी जायगा क्यां की जो यह नाभीक था यहां पर जो न्हां था इसकी दिजा हम एक मुनिट यार यह देख रहे हो कम्या कौन थी पहली कम्या क्या थी रडर फोट ने यह नहीं बता पाया कि पर्माडू की आस्थाइट पर्माडू का आस्थाइट पहला क्या पर्माडू पर्माडू की आस्थाइट तो का वडन नहीं कर पाये परमाडू के अस्थायत का वड़न उन्होंने नहीं कर पाए कौन दर्रफोड ने परमाडू के अस्थायत का वड़न नहीं कर पाए दर्रफोड ने यह बताया था कि यहां में पाश्टी चार्ज होता और इसकी बाद चारो तरफ इलेटान गति करता रहता है जया सुजना अपर दिवांसे अगर आप 4 तरव रिटांग करता रहता है तो वहां से क्या करते विये क्या उसकी उझ्जा में हानी नहीं। होगी ना। जब उढ़ा में हानी合ी तो समय आएगा य। निचे जाएगा को और इसके बारे में उन्होंने कुछ नहीं बताय कभी तो करो सुटेख लोग कर दो पताव समझें कि नहीं समझें पिल्गुल आप सही कर रहे हो यह हुआ ठीक है अभी समझें लो आप लोग क्या होता है यह चकर करते करते गिर सकता है देखें उसके बारे मुझोंने नहीं बता है था में इसके बाद दुसरा था रिकहीं स्पेट्रम की व्यक्झा उनोंने नहीं किया यह यह में दatta मैं रिखाampa हुआ यसrik fatto इब व्यक्रार कि नहीं गिंग रेकी स्पेटर में खेव आखा मैं ओने नहीं किया देखेश्च के विए खावन नहीं किया था ऐसे एड़े दो ति यह आप लोग समस्झ गया होगी है आख कि अधिक नहीं समझें बताओ तो दो चीजे हैं कि पहले उन्होंने क्या पर्माण का थाच की व्याख्या नहीं कर पाया और यह उनकी कम्या था चलिए कि अब आप सभी लोग हैटिंग करिएगा कि निल्स बोहर का पर्माडु माधर देखे आपको मैं पीडिया दिखाता हूं यह देखें पूरा पीडियेफ है इसमें मैं फूरा लिखा यहां देखें नीस बोहर का पर्माडु माधर ये दिखिए लास्ट में मैं मैं कुछ अब्जेटिक कोशन वीडिया हूं ये दिखें कुछ निमेरिकल कोशन वीडिया हूं यह पूरी चीज़े हैं आपको PDF में इसको मैं बताने के बाद आपको आगी चलूँगा ठीक है क्लास के बाद लिख पाते हो आप लोग आपको समझ में आया कि नहीं यह बता देना एक टापिक क्लियर हो गया आपका ज्यान देना सभी लोग कैसे एकजाम में बने हैं मैं आपको बताने जा रहा हूं एक कोशन बना था आपकी एकजाम में की लिखे सभी लोग रदर फोट के परमाडू माडल की व्याक्या कीजिए तथा इनके कम्यों पर उल्ले कीजिए तिके सभी लोग रदर फोट के परमाडू माडल पर व्याक्या कीजिए यह कोशन बना था अपने से लिखने की कोशिस करना रदर फोट के परमाडू माडल की व्याख्या कीजिए तथा अरे हाँ यार से यूट चेप्टर का पीडियोप मैं भूल गया आपो कोई कॉल कर रहे हैं क्यों नहीं बताते हो यार रदर फोट के परमाडू माडल की व्याख्या कीजिए तथा इनकी कम्यों का उल्लेक कीजिए नहीं हो गया दो ही कम्या इनका है पहले परमाडू की व्याख्या उन्होंने नहीं कर पाया था अस्थाइट की व्याख्या दूसरा कमी क्या था दूसरा कमी यह था कि इस लेकी स्पेटर्म की व्याख्या उन्होंने नहीं कर पाया तो कोशन क्या है रदर फोड के परमाडू की वैख्या कीजिए परमाडू माडल की वैख्या कीजिए तरह इनकी कम्यों को उलेख कीजिए पहला हो ठीक है यही कोशन बनता है और यही कोशन बुना भी यही जामे और इनके नियम के अधार पे जो PDF पहला निमेरिकल कोशन है इ ताकि मैं उसको सुन करा हूँगा निमेकल का गोसन है जो अभी तख आपके एक्जामिप बनाएं चले नेश्ट पे चलते निल से बोहर की परमाडू माड़न निल से बोहर की परमाडू माड़न निल से बोहर का जो परमाडू माड़न उसके बारे निल से ग्यारे में 1911 में रडर फोर्ड ने अपना परमाडू माड़न दया था दो साल बाद बाद 1913 में निल से बोहर ने अपना परमाडू माडल दिया जो इनके कम्धो को दूर किया इनका पहला कमी क्या था परमाडू की अस्थाइट के कि बारे मिन्हों ने भी आख्या नहीं किया था जैसे कोई भी पर्माणूय यहां पर नाभिक है यहां प्लस चारव तरफ इलेटान गति कर रहा है गति करते ही जा रहा है जब करती करेगा तो यह पे उर्जीया की हाणी होगी होगी हाणी होगी अगर आप ऐसे से चलोगे युशी के चकर में भागोगे पिछे पीछे तो क्या होगा कभी न ही तो होगी कभी ने कभी आफ कि गर जाओगे दें खाँगे इसकी बारे में इन्होंने कुछ नहीं बता ziehen कि लेकिन विपनी सर दूर किया कि निल सबोहर ने इसको दूर किया टिक है निल सबोहर ने दूर कि नियुग सबोहरो में बताय teenage पर्माडब होते ह्योग आएसे तैसे कच्छे में नहीं चलते हैं पर्माडब जो थे जो इलिटान होते हैं नाद के 4 बनां एक निसले कच्छा में चलता है ऐसी उपर नीचे नहीं कि जहाँ भागने दवड़ नहीं एक निशित कच्छा में चलता है लिखने ना इस में इसको मैं एक-एक मैं को समझाऊंगा संधुनित क्या इंक अब्ट लू कि नाभी की चार और एक विशेज कच्छा में चलता है का में चलती है या कष्छा में चलती है जिने आम लोग अस्थाई कुछा कंद आस्थाई कहते हैं जिस इसका में चलेगा उसमी नाचते रहेंगे कोई दिक्कत नहीं होती है एक थोडा चलते थकाई आजाती प्यास लग जाता है क्यों कि आप अपना घर अस्थाई घर है तो इसी तरह से बीसेश कच्चा में इले टान गति करते रहती हैं गठत है और ही अस्थाई-कच्छा करते ह है इसा ये अलसं जा चारत wins नहीं करते समय को जो इन वह घती हो रचांग घ्रच न जिया गा न गूंग डिर जाएगा तब पर्माडू ऑगी पर्माड सब्सक्रा जाइगा पर PLAY मने बता आपको कहां परमारो उस्थाही रता है यह बता है इसके चार्व गत्य करता है नीचे गिर जाएगा क्यों गिरेगा कि तो उर्जा कि हानी होगा बैठ जाएगा तो अपने आप अस्थाही हो जाएगा जिरो जाएगा को अब तहु कि दिम्याक रहता कि इसलिए मैं ध्याननी देता हम लों कमेंट पे अभी तक ही आगे चला होता है तो मैंने क्या बता आपको नियर्स ने यह बता कि परमारो एक बीशेश का चानी जिसके वज़ह से अथ्ठाहीं का अच्छा में चाओता है और उनका एक कोड़ी सम्ह Pie सभीत Θब congressional के ली संवीाइक होता है और य सफमिध दोऱ नहीं यह कृणित होता है। इस नाभिक चारों गरती करता उत्म बल्कार करता अभी क केंद्रबल अभी केंद्रबल अभी केंदर बलकार करता है कौनसा बलकार करता है अभी केंदर बलकार करता है अरे रेटान नाभी के चारों तरफ गति करे तो वहाँ पर कौनसा बलकार करेगा अभी केंदर बलकार करेगा कौनसा बलकार करेगा अभी केंदर बलकार करता है कि होता है से लिखते हैं इसकाल आगे बताँ जो यह कोई भी dang यांता है लुए जाता है तो यहां कि कि अधिशने नहीं अधाव समझे की नहीं समझे हैं अधाव मैं एक एक स्टेटमेंन लिखाता हूं समझाता हूं कि यह वाली चीज़े न थुद्ध करें गया वाले पढ़े होंगे तो वो तेजी समझ मैं कि अधिशने बताता हूं कि अधिशने नियुक्त ने क्या बता है उनी सू तही रहे है में प्रोफेसर की व nurtom ने बताये कि ने सिधान दिया कि क्या सिधान सब्सेब से पहला थिदया उन्होंने यह सिधान सब्सेब से पहला सिधान किया दिया तबंभ विशेष का अच्छा में ही परिकरमट करते हैं गुबभ विवेटान जो होते हैं नाभिक के चारों के चारों तरफ कुछ विशेज कच्छा में ही परिक्रमड करते हैं इन कच्छा का कोड़ी कोड़ी कच्छा करते हैं इन कच्छा का कोड़ी कोड़ी वेग अंहअच्टूप अपांटूपाई चार पुडर गुडरज होता है पाला स्टेatamenteौु का यह स्टेटमेंदू यांनि जो यंग विय्व यार खोडरी वेग होता यहां है यंटूपांटूपाई का फुडर गुडरज होता है। पालाई स्टेट में यह विशिस अस्थाई क अच्छा में गति करते हैं और इस्ट्छाओं का कि इन कच्छाओं का जो कोड़ी संभीक होता न है आच अपान टूपाई का पुढड गुड़ज होता है पाला सवा इस्टेट में अगे सभी लोग कि समझे की नहीं समझे रहे हैं और यहां पर यह जो है आपका यह क्या है यह तरह से क्वांटम नमर होता है कि और ही от occurred को इन्होंने किventional आनि यह सब चीजे कहा था यह चीजे आपको ज्यादा नहीं जानी है चो लोट ही जानी है जो इक्जाम समय में याद रहे न जिसे आपके सामने माल लेते हैं यह आपका कोई नाभिक है ठीक है इसके चारों तरफ यह कछ्छा है आपके यह कछ्छा है तो इन कछ्छाओं का इन्होंने अलग-अलग नाम दिखा था फिकर बना देना एक्जाम में तो आपके लिए वेनफिट है यह सभी चीजे यह नाभ करते हैं जिए यह करते हैं इस था होता है 好吧 इसके लिए लिए यंका मान 1 हो गया इसके लिए टेनक कवान 2 हो गया 20 हो इसके लिए एंक लिए अ कि विलुव क्या समझेए विलू। का इस इस कष्षाय में ही इस उंपर एक अभी केंद्र बल कार करता है गती करते समें इस पे क्या करता है एक अभी केंद्र बल करता है इनकीएम पर बहुक्त सारी निमीर्कल्स है जो कि इक्जामे पूछे जाते हैं दूस्रा सिदांदिनोंनो ने क्या दिया था? दूस्रा इसी दांदिनोंने यदिया था कि प्रतेक को अपने प्रतेक इलेटान को अपने अस्थाई कच्छा में गुंटे जमय एक अभिकेंद बल इलेटान तता नाभिक के बीच आरोपित होता है प्रतेक इलेटान जब अपने अस्थाई कच्छा में गति करता है प्रतेक इलेटान जब अपने अस्थाई कच्छा में गति करता है तो क्या गता उस पर क्या बल करता है एक इलेटान के नाभिक तथा इलेटान के मदे एक अभिकेंदर बल कारे करता है तो गति करता है तो गूमने के लिए के लिए अभिकेंदर बल क्यिंड्र वल जो होता है कौंद कौन पीच में लगता इरेटान के नाभिक तथा इरेटान के मद्र बल आरोपित करता है अब केंड्र बल क्या होता नाभिक तथा नाविक तथा इले टान के मद्र कारिक लोग यह अच्छा में गति करते हैं तो कोई भी गति आप अगर साइकल भी गोलाई में घूमते हैं तो वहां पर एक अभी केंद बल कार कर दा वहां पर आपकेंद बल आपकेंद तथा जो आप नाइन तो पर फिर पड़े होंगे वहा होता हुवँ अभी केंद बल के रूप में कार करता है यहां पर यहां पर अभी केंद बल कार करता ए यहां के नाभिक इलेटान के नाभिक तथा इलेटान के मदे कार करता है के मदे कार करता है और वह कौन होता है वह आपका कार करता है जो क्या होता है इस तिर वैदुत की बल होता है हुआ है इन लिटान के नाभी तता इलिटान के जो है उनके मद इसे बैदुकी बल कार करता है समझे लिटान में प्लस जेड़ इका धनावेश है यहां पर इलिटान और यहां पर इलिटान गति कर रहा है इनके मद और करने वाला बल क्या हो जाएगा बल हो जाएगा वन अप्सालन नाट जेड़ इंटू इपान आर इसकॉर यह हो जाए जेड़ इंटू इपान आर स्कॉर यह समझा आ सभी को बताओ नेस्ट स्टेटमेंट उन्होंने क्या होता है जब इन्हें टान किसी निन उज्जास्तर से उच्छ उज्जास्तर ने प्रिवेश करता है तो उनके मद उज्जा का आउसुसर होता है वह आउसुसर क्या होता है दोनों उज्जास्तरों के अंतर के बराबर होता है या फिर पुझ्जा का उत्सर्जन होता है वह भी उत्सर्जन आपके दोनों के अंतर के बराबर होता है समझ मैं सभी को रब करें इसे लिख लीजिए सभी लोग तो झाल आपके बराबर हो आपके बराबर होता है लित्सर्जन आपके आपके रहोता है चर स्ट्सर्ड़ करें reflectेंसे सिर्फ को यह भी उत्सर्जम सब्स्राबर नहां सभी करेंसे नहीं सब्स्क्रुन कि जड़े गों कि आइक है कि बताएंगे बताएंगे कंप्लीट तो हो जाने दो ऍैस्ट किया है नेश्ट का तीस त्रायास धन हों का कहा प्रिया पर्चंसंठ है इसतर ल्जा जब कोई परमाडू का कोई ले टान कि प्रियम रहारा यह कि पर्चा मच रहे तो भाइ नीचे से उपर जाना होगा आपको तो जरूर कहीं से energy क्या आउसकता होती तो यहां पर क्या होता और जो होता है इन दोनों उर्जा आस्तरों के अंतर के बराबर होता है यहां पर क्या होता है उर्जा का आस्तर होता है और उर्जा का जो आस्तर होता है इन दोनों उर्जा आस्तर E2-E1 के बराबर होता है उर्जा का आस्तर जिसका वेलू H2 के बराबर होता है तो जाता है तो जाता है इसके भी प्रित बात करते हैं अगर उच उर्जा आस्तर से यानि एटू से एवन में आता है तो क्या होगा यहां पर उच्छा का उच्छार्जन होगा वहां क्या होगा हो तो मतलब यहां पर उच्छार्जन होगा यहां पर टू माइनस पीवन इस इक़र दू एच्मी होगा तो तो समझेए सभी लोग, दो चीजे हैं, अगर आप लिखना इसको जब परमाडू, निम्ने उर्जा अस्तर से उच्छ उर्जा अस्तर में प्रवेश्ट करता है, तब लिखना सभी लो जब परमाडू, निम्ने उर्जा अस्तर से उच्छ उर्जा अस्तर में प्रवेश्ट करेगा, तो क्या होगा, उर्जा का आउस्तर सर्फ होता है, तेखना समय लोग, जब परमाडू, निम्ने उर्जा अस्तर से उच्छ उर्जा अस्तर में, क्या करता है, प्रवेश्ट करता है तो हुआ करता है तो पुर्जा का ऑस्फोर होता है है और क्या होता है तो यह तो दोनों पुर्जा अस्तर अस्तर कर तर अंतर के वर होता है है कि वह दोनों अंतर की अंतर की क्या होता बराबर होता है कि इसलोभ कि यदि उच यह जाघ्न मि अ व्यावर्तविसे षर्जन होता है इसे खुच से लिख लेना से लो नियम्ने से, उचमे जाएगा तो उसना तो चोड़ोगा कुच से नियम्ने.' आओगь तो उच्छन होगा लगता हो जैसे आप सीजें समझ करते हूँ नीचे हो कि अगर आप की अभी आपको 80 से अगर आपको 90 से 90 टार्टरंग रखे आप तयारी करोंगे तो 80 countries झाने के लिए आपको फ्रा मेहनत करना पड़ेगा उर्जा काinku आन स्सूर करना पड़े लेकिन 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 तो आपकी 80 हैAB electrPI करते हो बिना कुछ किये उर्जा का उत्र जार्जार होते हुए सब्दार जाए मेंद करोंगिंग इनीचे नीचे जाने मुझें सब्सक्राइब कि ए आप आप नहीं समु arises सुबह आएगा सुबह आएगा कल तिन सुबह कल आएगा कल दो कोशन कर आदेंगे ठीक है आगे चले लिखी गा सभी लोग बहुर किसी दान के अदार पर अथा क्छाओं की तिज्ञाए और यहां से निमेरिकला वनता है इस फारमुले पर वह और किसी दान के अदार पर अस्थाई क अच्छाओं की क्या तिज्ञाए अभी मैं पूरा फिरी कमप्लीट करा लास्ट में नोर्स बनाते चलना यह नीमेरिकल यह जितने भी फार्मौला अभी तो नहीं आए आप फार्मौला आएगा उसे लिखते चलना ठीक आपको ट्रिक करना है कि अस्थाई कछाओं की तृज्या एवं कछी वेग इसके पहले आपको यह बता दे कि इस बहुर के सिद्दान से एक्जा में कैसे पूछा जाता है तब उसके बाद इसको स्टार्ट करते हैं वहार के परमाडु माडल का पर टिपड़े लिखे तो आपको यह तीनों सिद्दान लिखना जो मैंने लिखवाया अब लो लिख लिए कोशन को बोहर के परमाडु माडल पर टिपड़े लिखे और खुछ से लिख लिख लिजेगा यह डिपेपी के कोशन है समझे लेना बोहर के परमाडु माडल पर टिपड़े लिखे वहला कोशन Hydrogen परमाडू का बोहर माडल अस्पस्ट कीजिए दुसरा कोशन Hydrogen परमाडू के बोहर माडल का को अस्पस्ट कीजिए तिस्रा कोशन लिखिए Hydrogen के लिए बोहर के तिनों परिकल बनाओ को लिखिए या समझाई हाइडोजन के लिए तीनों बोहर के तीनों परिकल्पनाओं को समझाईए तो तीन प्रकास से कोशन पूछ सकता है ठीक है इसके अलावा कोई कोशन नहीं पूछेगा अब मैं जो डेर्वेशन कराने जा रहा हूं इस डेर्वेशन से भी एकजामे कि नहीं कभी-कभी पूछ सकता इस डेर्वेशन से कोशन ठीक है पहने वाले डेर्वेशन से नहीं पूछेगा मैं बताओं का कैसे पूछेगा पहले डेर्वेशन कर लिजिए लिखेगा सब्सक्राइक अच्छाओं की त्रिज्जाय को इसके पहार यह कःपाव केंद्र है यह दनाविसर इस चारू तरडवा कर गति कर रहा है यह पर हमाणो तो कि किसी त्रिज्जाय पर गति करेगा डरoooo जब करेगा यह गति किसी रेडियस पर तो इस रेडियकावयलू जीसे माने जीए लिटा और यहसे कर तो इस माली जी यह 8 तिज्या पर गति करा तो इस रेडियस का value क्या होगी यह AAP को बताना है कि इस आपको बताना है यह बहर के शिदान से और L忍कालते अभी-अभी आपने यह पढ़ा कि बहर का सिद्दान के अमसाद जब कोई भी इलेटान नाभिक के चारों तरफ इस तरह से गति करता है तो इलेटान कि इस नाभिक के बीच लगने वाला अभिकेंद्र भली इस नाभिक के बीच लगने वाला कुलां बल जिसे आप लोग इलेट्रो इस्टेटिक बल करते हो वही आप का हभी के बराबर काम करता है हुआ mirim इस दुन I can kontrollie 10 जह जब गड़ेत Coffee एंपने की चारों तरफ गति करता है तो इन अभी सब्कोनल में पर कि सब्सक्राइब करता है मैं तुद सबंस्तंथ करता है यह तो इंदर पल यहाँ पर हो जाएगा यहाँ पर आपकी त्रिजा है ठीक है इस इक्वाल टू क्या हो जाएगा इनके मद्द कार करने वाला बल वन अपान फोर पाई अप्सालन नाठ यह जो नाभिक है नाभिक मैं मालीजे जेड़ी जेड़ेगी का आवेस है और यहाँ पर एक लिटान गति कर रहा है तो इनके मद्द कार करने वाला बल क्या हो जाएगा जेड़ीट इंटु इपान आर स्कॉार यह हो जाएगा ज्यांजुना, यह R से R कर जाएगा, R से R कर जाएगा B squared upon e is equal to, बचेगा, क्या बचेगा, E squared upon E is equal to बचेगा 1 upon 4Pe정 zero e squared upon R यह बचेगा अभी-अभी आपने जाना है कि बोहर के प्रतम शिद्णान के अनूसार कि किसी भी और किसी प्रदम सिध्धान के अनुषार आपने यह जाना है कि कि किसी भी कोई भी इलेक्ट्रान जब नाभिक की चारों तरफ गति करता है तो एक अस्थाई कच्छा में गति करता है उस अस्थाई कच्छा का कि जो कोड़ी सम्विक होता है वह एन एच अपान टू पाई का पुड़ गुरज होता है यहां से हम लोग भी का वैलू निकालेंगे बी इकल डू क्या हो जाएगा एन एच अपान टू पाई एम भी यह हो जाए एन एच अपान टू पाई एम भी का वैलू हो जाएगा अब यह वी का वैलू यहां पर रखेंगे हम लोग तो यह मीजिकल डू क्या हो जाएगा बताना ज़रा एन यह मीजिकल डू क्या यहां पर यह वाला वैलू रखेंगे यहां पर यह वाला जो वी का value है इस वाले value को उठा कर हम लोग यहां पर b का value रखेंगे तो क्या हो जाएगा ध्यान देना m m h upon 2 pi m b ka whole square is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 ze square upon r यह हो जाएगा did e square upon r ठीक है तो ध्यान देना सभी लोग ध्यान देना सभी लोग क्या हो जाएगा यहां पर ध्यान देना m n square h square upon 4 pi square m square v square is equal to 4 pi square m square v square is equal to one upon 4 pi epsilon 0 2 e square upon r यह हो जाएगा तब यहां से देखिए यह आर है इसी का तो value आपको चाहिए यह आर है इसी का तो value आपको चाहिए न तो यहां से कि हम लोग कुछ चीज़ों को काटेंगे जो कटने वाली चीज़ें जीसे यह यम से कटेगा यह पाई एक पाई से कटेगा यह फोर फोर से कटेगा ठीक है और कुछ कटे वाले चीज़े है नहीं है ठीक है तो यहां से क्या आएगा R is equal to अगर solve करेंगे R is equal to क्या आएगा सदार सुझना R is equal to आएगा कि यहाँ पे N square यह उल्टा जाएगा तो N square H square यहाँ पे क्या हो जाएगा R is equal to अरे एक मेटे लिए यह भी तो R है एक R तो यहाँ से भी कटेगा यह R R से कभी कर जाएगा तो आप बचेगा अब क्या हो जाएगा यहाँ पे क्या बचेगा पर ले लिख लेते हैं यहाँ पे बचेगा N square H square upon Pi M R यह बचेगा is equal to Z E square upon Z E square Z E square upon epsilon बचेगा यह बचेगा तो यहाँ से यह R का बहलू चाहिए इकोल टू अप्सालन इसक्वार अप्सालन अपान Z E square यह लिख सकते हैं तो यहाँ से जान देना क्या लिख सकते हैं यहाँ पे R is equal to लिख सकते हैं अप्सालन N square H square upon Z E square ठीक है ना अपान Z E square नीचे यह वाला नीचे आएगा आएगा पाइड यम हो जाएगा ना यह हो जाएगार काक्ड रहे क्ल किल्कुलेशन மistटिक हो रहा था बताओ जरत केल्कुलेशन मिष्टिक हो रहा है किका सभी तो है ए रिर देफ्काड पाइड हम शाहत है तो यहां से हम लोग क्याय यह तरिज्य का फार्मूला होगा और इस इक्वेल्टिट्व निकालूंगा यहां पर एट्सक्वार भार हो जाएगा यह निचे। अप्छालनॉडNowbinत एटी स्क्रेबस कि अपार जेड़ बिल्कु सहीे है तो यहा Zentyon पूरा किसी भी थिज्जा की लिए हुआ कोई भी परमाडू उसकी तीज्ज्ज्यक के लिए फार्ममूला neighbors याद नहीं होना चाहिए याद स याद को मिफ्य थो थमृड को समझ लेना है कि एक्जायां में कैसे इसको प्रूब करेंगे कीशी प्रमानुपाती होती है यहां से हम लोग ली सकते हैं कि अस्थाई कच्छा में अस्थाई कच्छा में परमाणु की त्रिज्या अस्थाई कच्छा परमाणु की त्रिज्या जो होती है क्या होती है क्वांटम संख्या के क्वांटम संख्या के वर्ग के अनुकरमानुपाती ह स्थाइक अच्छा में परमाड़ों की जो तिज्ञा होती है यह जो परमाड़ों की तिज्ञा होता है समझे लोग समझे की नहीं समझे कि बताओ किसके समान उपाती होता है यह तो पूरी हो गया इसको लिखिए परमाड़ों की लिए हम निकाले और निमेकल वहीं से बनता है इसे लिखिए फटा-फट सभी लोग से लिखिए मैं बैठ गया तो वो गया तो बता देना स्टाट करेंगे आसी स्यादों लिख लिए है अब हम लोग लिखिएगा सभी लोग डालेगा क्या है इसे रब करें हाड्योजन परमाड़ों के लिए हाड्योजन परमाड़ों के प्रथम कच्छा के लिए हाड्योजन परमाड़ों के लिए नाभिक जो होता है लिटान की प्रथम लिटान या प्रथम कच्छा हाड्योजन परमाड़ों के लिए आपको यह पता होना चाहीं यह जिड्ड क्या है जिसे हम लोग परमाड़ों कर्मांग करने यह तब आर क्या हो जाएगा यहानी स्कुआर को स्टक में यह का स्क्वार अप्सालन नाट अपान यह का स्क्वार अप्सालन नाट अपान जेड के अस्तान पर वन हो जाएगा और आप्सालंस्क्वार हो जाएगा पाई js ho जाएगा ठीक है अब देखिए हाड्यजान पर्माडू के लिए यम का मान आपको पता है हाड्योOMEद पर्माडू के लिए यचि का व्याजिक वैलू 3.4 3.3 3.4 इंटरेकवार री 24 वाला आपको पता जो यचिंच बाइट आपको पता है अगर Pinelli को Рख करेंगे तो आपका आएगा यान E.qa तो यहार प्याद रखना इसी से आपकी इजय में कुशन बनेगा यहां यह निवी कछ्छा का जो तीज्जा होगी वह मालीजा आपको हाड़ोजन परमाड़ू के पच्वी कछ्छा पच्वी कछ्छा के लिए तीज्जा पूछ दे मालीजा आप से कोशन पूछ्छे का यहां पर देखे यहां के अस्थान पर पांच लिखेंगे इसका स्क्वार कर देंगे 0.53 हो जाएगा 25 गुड़े तो यहां से पच्वीड अच्छा कि तुझा निकल जाएगे समझेगे बिल्कूल आर एन इसक्वार आरवन यह सब बताते हैं कि मैं आरवन का वैलू नहीं लिखता हूं मैं डारेट्ट बताता हूं आर एन इसक्वार 0.53 क्या समझेगे यहां पर क्या आर एन का वैलू क्या पांच स्क्वार यानि इन स्क्वार 0.53 यह इसक्वार नहीं होगा वहां पर हां यहां पर इसक्वार होगा है सब्सक्राइब कर लोगी आर एन इसक्वार निसक्वार 0.53 प्रिगुडा कर देना अब अलोगे आप मैं शली ठीक है कर यह तो आपका तेज्या हो गया कभी कभी क्या इसका मतलब अब हैड्योजन परमाडु के लिए यानि कोई भी बहुत के अस्थाईक अच्छा के लिए हम लोग तीजिया ग्याद कर लिया बहुत करेंगे कि जब कोईaremos तरह से घटी करता है बोहर की कच्छा की चारों तरह त empowerment प्रिकक्तर तो LET क्या होता है कि हम लोग ज्याद करेंगी हम ज़ों क्या करेंगे बेंगर के अस्ताइक अच्छा के लिए हम लोग क्या गया तरहनी ज्याद करेंगे हमा अब आप सभी लोग हैडिंग करिएगा क्या हैडिंग करना आपको अब आपको यह हैडिंग करना है कि वहर क्या अस्थाइक अच्छा के लिए वेग वहर क्या अस्थाइक अच्छा के लिए क्या वेग ही वहर के अस्थाइक अच्छा के लिए दिखेंग क्या होता है कोई भी परमड्व इस तरह से गत्य कर रहा है तो आप गति करेगा विदाउट वैक से तो गति नहीं करेगा तो यहां पर क्या होता है वेक हम लोग बवर की दुस्री सी दांज के असारप की लोग इस वारे से दांज करेगा तो यहां पर दांज दांज अब इस इक्ल टू कि अ जाएगा आनए एच इसमाल यह एच अपान टू पाई M B M R अब यहां पर R जो है इसका वैलू तब यह अभी मैंने आपको निकाल कर बताया था क्या बताया था R का वैलू वही लिखना R is equal to हमने बताया था N square यहां पर कोष्टक में क्या बताया था जड़ा सोचना यह स्कॉार अप्सालन नाट R का वैलू आपको बताया था H square अप्सालन नाट अपान H square अप्सालन नाट अपान Z N E square M यह बताया था R का वैलू यहां पर रखेंगे आब लोग यहां समझा सभी लोग करेंगे न हब लोग लिखेंगे र हानास चॉकॉर अप्सालन नाट की लोग रखेंगे लोग यहां राखेंगे ळीपान आपको two are yum यह आरका बहलू हमने लिभी दिया यह ठीक है और का बहलू समझ माया अगा सबको नज M अब धियन देना सभी लोग क्या होगा है है यम इस यम से कट जाएगा या यहम इस यहम से कट जाएगा हाँ नए और कुछ कटेगा या यह यह इस यहम से कट गया दो लोग गटे कि और पाई अगरा कुछ कटेगा बताओ कुछ कटेगा पिटेगा क्या बचता इसको लिखते हैं हम लोग फिर पता चलेगा वी इकॉल टू बचेगा क्या एन एच वी इकॉल टू क्या बचेगा पाई तो था नहीं है आपे क्या कटेगा उपर एन स्क्वाइर एच तू पाई यम आर तू पाई यम यह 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 से कट गया और यह हाह यह से कटेगा बिल्कूल यह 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 से कट जाएगा और और कुछ तो फाइणली तो निची एक यह यह रह जाएगा ना कि ऐसे नहीं कटेगा मैं मैं बताता हूं कैसे करना है कुछ गरबढ़ हो गया कुछ गरबढ़ हो गया है कैसे बताता हूं इसको ठीक है यह टूपाई यम आर यहां पर यहां पर तिज्जा में यहां पर पाई होगा पाजट पाई यन यन नहीं होता है ये पाई यम जीड़ पाई य स्क्वार यम जीड़ पाई स्क्वार यम यह होगा यह होगा है शब्सक्राइब यह होगा है यह यह गलती हुए थी कि मुझे आता है ठीक है मैंने ध्यान नहीं दिया जल्डी-जल्दी में ठीक है द्यान नहीं दिय उसके बाद सब कराण सों थे कहां पी प्राबलम होगई यो पाइका कट्ळल नहीं रहा है मुझे इसका फर्म्लय आधा वी जिकोल to आता है जेड़ स्कूर्ण जडिए स्कूर्ण बिज एकूल तो अगे इसकूर अपान टू यह जट्ण अप्साल नाट यम दो हमने का कि क्यों नहीं आ रहा है क्यों इस्टा आ रहा है कि यह प्रावलम आने लगा संंग्राम सिंग तब मेने कहीं गलती हुई है मैं घलती उपर दखा यह तो सही था फिर यहां पर देखा मुझे गलती सब्सक्र embassy की देख रहा है और मुझे यह आप लोगो नहीं समझ में आ रहा है संग्राम सिंग की जो चीज़े मेरे दिमाग में रहती है कैलकुलेशन वाले चीज़े और नहीं देखता हूं आपको तो बताना चाहिए सर्व रेडियस का फानुला गलत है अप लोगों का दिमाग कहा था यह यहां पर नहीं लिखा था मैंने यह लिखा था जिसके वज़े से पूरी गलती हो रही थी जल्दी जल्दी में लिखा गया आप में से कोई नहीं बता आपको यहां यहां रहा तो यहां यहां कैसे होगा इतना भी आप लोगों की दिमाग म करें गलत हो गया अम ध्यान रहें ऊपर तो सही ने चापाँ टुपाई यार यह तो शहीं लिखा है कि गलत कहां पर हो रहा है गलती मुझे पता चला तिर्जा में था कैसे कैसे लोग आप यार चलिए अब दिखाई दे रहा आप लोगों को मैं पहार रट गया के लिए अब यहां से दिखते हैं अब सिंपल है पस्तिरिज्जा में यहां पर पाई नहीं लिखा था इसके वज़े पूरी गलती हो रही थी मुझे इसका फार्मला याद था ठीक है आ नहीं रहा था आपान जेड़ पाई ई स्कॉरियम यह हो जाए ठीक है जेड़ पाई इसको आप अब ध्यान देना यह जेड़ पाई जेड़ को हम इससे काट देते हैं ताकि समझ में आए ठीक है निट डू आउट जेड़ में कन्फूजन हो जा रहा है बीज इकोल टू क्या हो जाएगा देखिए इसको हम साल्व करते है इसको ऊपर लेते जाते हैं तो आसानीस हो जाएगे है यह जेड़ पाई इसकॉर यम अपं टू पाई यम एन स्क्वाइर है इस स्क्वार समाड नाट कंसे अभी कुछ कट रहा है ध्यान देना सबी ओपर देक्वा ने लिखना सभी लोग उपर लोगी इаты से चटिक है तो और मिलेखेंगे और घ्ले मेशाच इसक्वार बची खर बची और साथ में लास्ट में आपका बचीगा को चिड कि ब तहब आपन एच अप्सालम नाट तू एच अप्सालम नाट यह आपका वेग के लिए फालूला हो गया लेकिन आपको अगर हाडूजन परमाडु के लिए वेग ध्यात करनी हो तो क्या होगi Jyn डेना सभी लोगैं अगर सब्छेण परमाडु के क्या होगी देखिए ध्यान दीजे सभी लोग हाड़ियन परमाड़ू के लिए हम लोग यह जेट का जो वैलू है वन रखेंगे जेट का वैलू रखेंगे तो क्या हो जाएगा वेख भीज इक्वल टू हो जाएगा हमेगा जेट क्रास्ट एस्कॉाइर अपन टु कर आच का वैलू रखेंगी अभी वन लिग देते हैं है जेट के असान पर लिए फसालन नाट यहां पर बहुन अपन यन- क्या हो जाते हैं ए स्कॉार अपन टु हैं अपसालन नाट वन अपन यन अब इसको जब हम साल्फ करें तो क्या आएगा हम लोग अगर सब जगह यहां से पहली बात तो असपरस्ट है यह जो वेग का बहलू होता है यह प्रपुज़न होता हुआ अपानियन की यानी अस्थाइक अच्छा का जो में चलने वाले एक्टान का वेग होता है वह क्वांटम संख्या के वित्कम अनुप अनुपाती होता है यहां यहां पर जो होता है वेग किसके समानुपती इसके क्वांटम संख्या के वित्कम के समानुपाती है अनुपाती है तो यहां से भी किसके अनुपाती होगा ठीक है पहली बात यह होगा दूस्तरी बात अगर जेट का वैलू रखा हमने जेट का वै और अप्सालनाट का बैलू जो अगर रख कर यहां पे इक शॉल्व करेंगे तो बी का बैलू आएगा आपको ही याद रखना क्यों कोई भी इकजामे रखकर साल्व करने नहीं जाएगा प्रफम कछा का पूछेगा वे प्रतम कच्छा का पूछेगा तो दो यहन का बैल्यू हम लोग उन रखेंगे दो तीक अच्छा का पूछेगा तो यहन का बैल्यू तिन रखेंगे न है कि दे निर का बैलो चेंज कर ते रहेंगे था समझे के नहीं समझे सब द्हों हाँ है है बिल्गुल समझेगे नहीं समझे सभी लो बताओ इसे नोट कीजे सभी लो हो गया तो आप लोग अभी दो चीजे जाने अगर आर्यन पूछ दे आर्यन तो यहनी स्क्वार 0.53 यह हो जाएगा यह आपने सीखा यहनी स्क्वार 0.53 हो जाएगा इसका बैलू आर्यन का बैलू यह 53 एंगस्टान होगा ठीक है और यह अगर भी यहन का बैलू पूछिए तो क्या हो जाएगा 2.1 इंटू 10 डिपावर 6 मीटर प्रतिसेकेंड अपान यन हो जाएगा यह दो चीजें आप याद रखना यही दो चीजें आप लोग आप लोटेंगे बना लेना लिख लेना फार्मला यह दो उन्नों फार्मला यह जो को वनता है निमेर कर आप यह एकन से कटे आना क्या दिक्कत है तो नीचे यह बचे गाएक लिए लुए क्यों सचीनी मैं और यहां पर यहां से कट जाएगा यहां और ऊपर यहां नहीं बचेगा, नीचे तो यहां यहां पर लिखे हैं, हैं यहां स्कॉर, ह three- Roman से कटा तैं यहां स्क्राइब्स यहां पर हैं पर यहां पर देखो यहां पर यहां पर यहनिए को निश्खर टू यहां पर बचेगा नेची कि अब बच्ची का ना अच्छी हैं पर यान बराबर हुआ जहां पर यहां पर यान बराबर एक लेंगे को यह भी वन नहीं लिखाओ यहापर भी यंग रखाऊ कि एंपर दो आप लिखा ने आपे यहनवे के लिए मैं लिखा ओं यहनवान धूरे लिखा हूं आप इॉ अँज कि अरे आप लोग कहां दिमाग रखिया हो इसका मतलब दिमाग हैं कर रहा क्या आप लोगा कि जदल लोट पड़ गया क्या है कि यहां पर यं लिखा ना यह नं वे काृच्छा बात कर रहा है कि यहलिए काammen में कीना है युटिंग पहले ही लिगया होगा दूसरे तिसले कच्छा भी हो सकता है क 때문에 बराबर होन हर द्रेक लिए भी ड्राबर highest कि नोट कर ये सबी लोग पटापटे से ज़ली इसको हम रब करते हैं झालड़ से झालड़ है तो अभी तक हम लोग क्या क्या पढ़े थे अभी तक हम लोग पढ़े थे कि जो वेग होता है वेग का फारमला वी यहीं तक हम लास्त समय तक चाहे बोड एकजाम हो यहीं फारमला आपको यूज आने वाला इसके आलाओ कोई पारमला यूज नहीं आएगा दूसरी पढ़ा हमने आरिए इसप्वाइर और पॉइंट फाइब तरी एक यह पढ़ाए तक है यह श्टान यह हो जाएगा जिरो पॉइंट फाइट्री इंटू टेन दीपावर माइनस टेन हो जाएगा इतना मीटर समझें कि अदे इसे लिखकर याद कर लो मैं अगर पढ़ लोगे तो आपको बुरा नहीं करेगा मैं जानता हूं तो नहीं अगर जान लोगे तो अच्छा रहेगा ये किमिष्टि में सबuger सिह कि आपको पढ़ लेना चाहिए था क्या कि सब चीजें वहीं पर तो चलिए लिखिए उत्तजन और में कि करना है आपको उत्तेजन भी apresent और फीर नहीं रहा है तो पहुत now देगा सभी लोग उत्तेजन विभाव करते हैं उत्तेजित विभाव क्या होता है यहां देना सभी लोग वन न्यूंतम त्वरक वन न्यूंतम वन न्यूंतम ज्यां देना सभी लोग क्या होता है वन न्यूंतम त्वरक विभाव जिस पर कोई इलेट्रान किसी परमाडू से टकरा कर उत्तेजित कर देता है परमाडू से तकर जिसे माल यह कोई परमाडू है इस पर माडू तकरा करेंगा उत्ते जित कर देगा उत्ते मिंद के Questo को क्यरत से Wars prim least method करेगा ha तैंटीजित हो जाएगा तो उसी घ्टा क्रतित कहा जाता है उत्तेजन गाए तो परिभाश सक्ष छिन डिखेंगा वग फ τιςविवह जिस पर कोई इलप्र है यान किसी परमाडू से टकराकर उसे उत्तेजित कर देता है ऐसे तोरक विभाव को क्या काते है उत्तेजन विभाव काते हैं लिखने ना सबीवों वह नियूनतम तोरक विभाव वह नियूनतम तोरक विभाव जिससे कोई देखे वन यूंतम तोरग भी वो जिस पर कोई इलेटान कोई इलेटान किसी परमालू से टकरा कर किसी परमालू से टकरा कर क्या होता है किसी परमालू से टकरा कर उसे उत्ते जित कर देता है उसे क्या कर देता है उत्ते जन विभव कहा जाता है तो उसे क्या कर देता है उत्ते जन विभव कहा जाता है वह निवन तोरग भी वह जिससे कोई इलेटान किसी परमालू से टकरा कर उसे क्या कर देता है उत्ते जित कर देटा hospital पहां जाता है देखें अगर आप देखा जाए हाड्रोजन का पहला उत्तेजन विवह कितना होता 10.20 होता है ठीक है लिखना सभी लोग उत्तेजन विवह के बारे में वह वह नियूंतम तोरग विवह जिससे किसी परमाडू से टकरा कर उसे क्या करता उत्तेजित कर देता उसे क्या करते हैं उत्तेजन वि और से तकरने के बाद उसे उत्तेजित कर देता है। विवो क्या कहलाता है अप का आयनन विवोख बिल्कुल बहुत अच्छा सती अच्छी प्रिबासा लिखना आयनन विवोख क्या होता है? आयनत्म तवरक विववैrespect क्या होता है? वहा हणियूद्वन्तम तवरक विववैस का तोरक विवव और विवैस का विववैस का परव gotta लेएकeed फानदोरakers पंदी। इस टोरक विववैस का पॉरक विवास व्था कोई लेटान किसी पर्मारू से, किसी पर्मारू से, कोई लेटान किसी पर्मारू से तकरा कर, उसे क्या करेता, उसे आइनित करेता, आइनित कर देता है, उसे क्या करते हैं, आइनित कर देता, उसे उत्तेजन, उत्तेजन विभाव कहते हैं, कुछ पर्माड़ुC निक्राइद से टकिर उससे और पूहिंसे क्या है ऐन हिन विभव करते रहे गए विझसे आंए के सबस्वतितित्त बंवनB速 जिससे कोई पर माडू कोई पर मारू कििसी कोई लेड क्वामने कि तक्राकitude से किया करते है तिक वह हाट्रोजिन के लिए आनन भीओ के यह लिए कितना तेटा पॉंट 10.6 व्ड के फॉंट होता है ठीक है especीजपले तेंट ही रहे पॉंटiros jsou पूर बोल्ट होता है समझे यहाँ पर बस उत्तेजन के आयनन लिख दोगे सही हो जाएगा ठीक है ठीक है हो गया से मिटाए मिट नहीं रहा है यार एक मिनट कर दो कर दो कर दो ठीक है ठीक है है ठीक करना विविक्त उर्जास्थर क्या ही करना है विविक्त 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 उर्जास्थर यह क्या होता है विविक्त उर्जास्थर क्या था वे उर्जास्थर जिनकी उर्जाएं सुनिस्चित होती है उसे विविक्त उर्जास्थर कहा जाता है वे उर्जास्थर जिनकी उर्जाएं सुनिस्चित होती है सुनिश्चित होती है उसे क्या कहा जाता है विविक्त अस्तर कहा जाता है वे उर्जा अस्तर जिनकी उर्जा है क्या सुनिश्चित होती है उनकी उर्जा क्या होती सुनिश्चित होती है उन्हें क्या कहा जाता है विविक्त अस्तर कहा जाता है कोई पर्माडू अगर उत्ते जीत अवस्था में जाता है तो अगर उत्ते जित को मैं बता रहा हूं लिखना कोई पर्माडू है अगर उत्ते जित होकर यनवे कच्छा में प्रवेश करें उत्तेजी थोकर यनवे कच्छा में प्रवेश करें तो यनवे कच्छा में इलेटान का उर्जा क्या होगा यनवे कच्छा में इलेटान का उर्जा सब्सक्राइब इसके उर्जा क्या होगी को उप्रिश्जा क्या जाता है अब इसके वह इपॉर्टन चीजे शुरू हो रही है उसकी उर्जा क्या हो जाएगी आपको अगर आप यहां से को बहुत जादा पुछा जाता है इसलिए इदर की ध्यान से पढ़ना आगे हम लोग कोशन की प्रेटीज कर लेंगे यह होता है जहां पर C क्या है प्रकास की चाल कि चाल है और रिगबर्ड नियतांक है रिगबर्ड नियतांक है तरह रिगबर्ड नियतांक का मान बता देना सबी लोग रिगबर्ड नियतांक का मान अता टेन पॉइंटल न इन टेन कामान कितना होता है बता अब करके रिह बन यतांक का वैलू क्या होता है रिगवर नियतांग का युकित्ना होता है अरे बतावे रिगवर नियतांग आर पालु कित्ना होता है 1.09 QA 7 तो प्रकास की चाल है अगर प्रकास की चाल की बात करें तो होता है 3 into 10 d power 8 meter प्रतिस सेकेंड 3 into 10 d power 8 meter प्रतिस सेकेंड यह प्रकास की चाल होती है और यह फर्मुला Z e square R h 5 C यह है आपका यह फर्मुला पुर्जा के लिए energy के लिए तो ध्यान देना सभी लोग तो ध्यान देना सभी लोग अगर हार्डोजन पर्माडू लेते हैं तब हार्डोजन पर्माडू लेते हैं तब हार्डोजन के लिए Z का मान यानि पर्माडू का मान की 1 होता है तो Z का मान 1 रखेंगे E के अस्थान पर 1.6 into 10 d power minus 19 रखेंगे ठीक है जो भी value होता है सब रखेंगे तो इसका value हो जाता R H C upon N square R H C upon N square is equal to E N E N is equal to R H C upon N square होगा वह भी बिद निगे इसे साल्ब करते हैं तो आता है 13.6 into 13.6 upon N square इले टान बोल्ट यहा आता है आपको यही याद रखना है मैं बता रहा हूँ कि यह अभी तक याद रखना है पहला प्राब्लम हो जाएगी लेकिन वैसे आपको यह सभी चीज़ें किस्टल एंग लियर होनी चाहिए ठीक है की सब्सक्राइब? देख है? ऑर पुईंट 6 यहां पुर्फ विविक्त उर्जास्तर करते हैं कोई परमाडू अगर उत्तेजी तवस्ठा में यह नुवेक अच्छा में प्रुषच करें उस परमाण कुर जाए E N is equal Z E square R H upon R H R S C upon E N square होता है R H C का value 3.6 upon E N square इलिटान बोल्ड होता है यहाँ पर C का value प्रकास की चाल 3 into 10D power 8 हो जाएगा रिगेबर ने टांग value 1.09 into 10D power 7 होता है और मैंने तीन चीज़ याद करने के लिए का R N, B N और E N का value हो लोगे कोई दिक्कत ह sour keby कोई परसानी आप लोगगे को सो रहे हैं ॉंस का फल आप लोगो मिलेगा ठीक है बिल्कूर मिलेगा इकजाम की बाद आप लोगो फल कई जरूर मिलेगा ठीक है каб b पर सब्सक्राइब हैं डाले संकृमर्ण और यह कोष़ण है यह महत्पूर है तो सबसे पहले कोशन पूश्रादागे कि आयनन विवह से क्या समझते हैं अब वगो से आप क्या समझते हैं Ikda पख़ेओ कि इह यहां पर है तो परिवासा लिख लेना आपका हो जाएगा ठीक है चलिए इसको रब करते हम लोग अगर स्टार्ट करते हैं कि संक्रमण संक्रमण को स्टार्ट करते हैं संक्रमण संक्रमर किसी को आ रहा है क्या कोई बताएगा हाई दिन देना संक्रमर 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 बिनकोटतर से दूस्रे उस्तार जाना क्या प्रमाड़ का एक उस्तार से दूस्तार में प्रवेस करना संक्रमर कहलाता है लिख लेना DFYSe A combinu परमाड़ का परमाड़ का एक उस्तार से अस्तार से दूस्रे दूसरे उर्जा अस्तर में प्रवेश करना क्या कहलाता है? संक्रमण कहलाता है परमाडू का एक उर्जास्तर से दूसरे उर्जास्तर में प्रवेश करना क्या कहलाता है? संक्रमण कहलाता है जैसे यहां पर कई उजास्तर बना हुआ है तरह यहां पर कई उजास्तर है इस उजास्तर यहां से आगर उत्ते जित ओकर यहां पर पहुंचता है याँ इसका उल्टा भी ओ सकता है अगर यह आपको बना हुआ हैं परमारू कर Яंख कर यहां पर आता है यह भी ऌता है सकता है तो फॉर्डइन हो सकता छा सकता टेकर एक सर्दल सानप भार्ण होता है कि यह उस्तर परमारू बना हुदा है दो में चाहिक परमार करना संक्रमन कराता है संक्रमन दो प्रकार का होता है दो प्रकार का होता है संक्रमन कितने प्रकार होता है दो प्रकार का होता है एक पहला प्रकार लिखना सभी लोग पहला प्रकार दो प्रकार का संक्रमन उता है पहला प्रकार आपका है पहला प्रकार लिखना उत्तेजन संक्रमन उत्तेजन नहीं पहला प्रकार आपका लिखना कि उत्सर्जन संक्रमन उत्सर्जन संक्रमन दूसरा प्रकार आपका लिखना आउसुसर संक्रमन बढ़ हाउड थे पहला प्रकार क्या है उठेजन संकमट दुसरा क्या और सुस्वर अभूच को अलग समझते हैं थ्यां देना कैसे कैसे दोनों है कि दोनों को अलग-अलग समझते ही ध्यान देना सभी लोग उत्तेजन संकमड क्या है उत्तर संकमड क्या है ज्यान देना और कोई परमार उस्तर माली उर्जास्तर आप कि अपका यह उर्जास्तर है लुए है में लिए यह उर्जास्तर है यह वर्जास्तर यह बुट त्व है दूज्ट कोई अपकर गयां सर्दम और कोई परमाणू उस्च उर्जास्तर यह उस्च उर्जास्तर से नीचे आता है यन बराबर वन में उच्च उर्जास्तर से कहा है यन बराबर वन निम्न उर्जास्तर में आता है तो उच्च उर्जास्तर से जम निम्न उर्जास्तर में आता है तो क्या होता उर्जा का उत्तरजन करते हुए आता है पातिया है मैं बताता हूं एक आपको एक कहानी बताता हूं क्या है कहानी आप अपने घर में थे चार पैसा आगया और अपने घर को छोड़के आप चले गए कही गुमने के लिए जन बराबर 6 में जब तक बेज रुपया है तब तक तो घुमोगे फिर जैसे रुपया कमोगा तो इसे अपने घर की पास आ तो तो जितने देर तक आप उपर से नीचे आओगे उपर आने का मतलब यह जब तक आपके जैसे आओगे नीचे पैसा बहार निकाल करी आओगे तो तो ध्यांद ना परमाणों को जब उर्जा दी जाती है तो लिगांगे सनक्रमण तो यहन आप मैनों की संख्या तो क्या बताओगे संक्रमण संक्रमण में अगर लानों की आप से पुझे तो संख्या संख्या पूछ देए तोவिता होगे उच्छद संख्यार्म है यम को श्टक में इंना माइनस वन वाई टू होता है ये पूछा जाता है तेस Candidharic पूछा जाता है में आपकी एक्जामे संख्या है में lapse कि आप इता है तो कि संख्या विग क्या जाता है तो च्छाटा जान і लाइनों की संख्याई है पका पूछा जाया एक जामें कैसे जानों जिसके यहां पे 6 आया है तो कितना लाइन है आप मत गिनों आप यहन के आप चलिए पहला क्यां से 6 से आया है तो 6 इसी तरह से तीन में आएगा एक दो तीन नो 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 दस तरह से करेंगे तो पंद्रह लाइन होगा तो लाइनों संख्या ग्याद करने के लिए बिल्गूल लाइन होगी लाइन हो संख्या ग्याद करने के लिए क्या इंटू छा माइनस वन बाइटी तू यह फारू लागाते इसी तरह से मान लिए छा में से मान लिए चान गाया तो एक दो नहीं एक कि दो दो गया इसी तरह से यहां पर कुल गिनों एक दो तीन चार पांच छह साथ आठ नो दस ग्यारा बारत तेरह चुक्दा पंद्रह तरह पंद्रह लाइन होंगे अगर में से आए तो पंद्रह तरीके से आ सकता है बात करते है आउससर संकर्मण की होता है कि जैसे उजयास्तर होगा आपका उजयास्तर है लोग यह तो आपका 0 से उठता है और यहां जाता है संगर्मण नम्र एक में इस दो में में इं तो यहां पर क्या उजा इस तरह से जाता है यह मानि जी द्राबर वन हो गया रहन ब्राबर टू हो गया यह द्राबर तीन व्या यह ज्जेर्ट इस एक से पांच में एक से चार में इसित नहीं में परश्शें depicted जाता है कि यो नियुंद से ऊपर उता है तो यह क्या यह यह पैसे स्क्या मैं है कि तो यहां कि च पैसा लेकर जाएगा यहां पर और यह तो तो क्या होता है यहां पर पांच तो पांच माइनस ओर न करेंगे चार दो एक दो लोगी बोलो लो कर लोगे लुट जो अच्छा थिक है बात समझना ना हाँ बिल्गुल एक बात ध्यान देना हमेशा उस्तर्जन संक्रमण में अधिक होती है अब लिखना सभी उस्तर्जन तथा आउस्तर संक्रमण के लिए तरंग दयत का निधारण उस्तर्जन तथा आउस्तर संक्रमण के लिए तरंग दयत का निधारण उत्सर्जन तत्था आउसुसर संगमेड के लिए तर्विदयत का निधार ये मिट नहीं रहा यार अब मिट जाएगा लिए जाएगा देखना उत्सर्जन तता आउसुर्श संक्रवड के लिए तरंदयत का निधार्ग ये उत्सर्जन अब लिखा नहीं रहा है यार बड़ी समस्या है मिटेगा नहीं कभी लिखेगा नहीं को भी नहीं रहा है यार पोली निवाया लिखना सब इलो उत्सर्जन उत्सर्जन तता आवसुर्शर संक्रवड के लिए उत्सर्जन तता आवसुर्शर संक्रमण के लिए तरंदयत का निधार्ण नहीं दिखाई दे रहा है वह वह बड़ी समस्या है उत्सर्जन तता आवसुर्शर संक्रमण के लिए उत्सर्जन तता आवसुर्शर संक्रमण के लिए तरंदयत का निधार्ण का निधार्ण निधार्ण उत्सर्जन तता आवसुर्शर संक्रमण के लिए तरंदयत का निधार्ण यह है निकर लेना सब्सक्रमण निधार्ण उत्सर्जन देखे आपको मालूम है हाइडोनें परमाडू के लिए देखे आपको मालूम है उर्जार्ण यह इसकोल होता है क्या होता है बताओ आर अंद यह आर सी अपान यह इसक्वार यह होता है न यह फार्मूला होता है अब यह माइनस नहों होता है ठीक है यह का वैलू अगर हम वन रख दे किसके लिए hydrogen परमारू के लिए है के लिए अगर जेट का वैलू वन रख देता हूं एवन घ्या हो जाएगा जाना पता ना इवन क्या हो जाएगा E1 is equal to क्या हो जाएगा minus RCH upon N1 square यह हो जाएगा E2 के value क्या हो जाएगा E2 is equal to हो जाएगा minus RCH upon N2 square यह हो जाएगा दोनों के दोनों minus अब अगर हम E2 minus delta यह निकाले तो क्या होगा E2 minus E1 तो निकालते हैं minus RCH upon N2 square minus RCH upon N1 square यह हो गया बोलो हो गया नहों गया आगे देखना क्या हो जाएगा यहां पर delta E delta E का value क्या हो जाएगा delta E is equal to E2 minus E1 E2 minus E1 is equal to क्या हो जाएगा minus RCH upon N2 square प्लस RCH upon N1 square यह हो जाएगा यहां से इसी साल परेंगे तो RCH upon N1 square minus RCH upon N2 square हो जाएगा बोलो हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा यह आपका हो गया ठीक है delta E is equal to आपको मालूम है delta E is equal to एक फार्मूला होता है hc upon lambda होता है तो यहां पर लिखेंगे hc upon lambda is equal to RCH common कर लेंगे 1 upon N1 square minus 1 upon N2 square ना यह लिखेंगे सभी बोलो लिखेंगे नहीं लिखेंगे अब यहां से धान देना RCH CH CH से CH कर जाएगा ठीक है CH से क्या हो जाएगा CH कर जाएगा 1 upon lambda 1 upon lambda का वैलू क्या आ जाएगा 1 upon N1 square minus 1 upon N2 square आ जाएगा या नहीं आ जाएगा बताओ अरे बताओ बोलोगे अरे बोलो सभी लोग यह आ जाएगा नहीं आ जाएगा कैसे हुआ सभी को समझ में आया कि नहीं आया बताओ अब्सक्राइब आरे अजाएख निया आरे अरे अरे रहत है और अरनी ना बुल घ्याएगा है अब आप सही है आप लोग बता देते हो ना भूल जाता हूँ है बिल्कुल बिल्कुल मैं समझा रहा हूँ कुछ समय पहले हमने आपको समझाय था कि यह इकॉल टू जेट आर यह सी आपान यह नी स्कॉर होता है बता है रहे है लाधी तो आर पर्माडू यहांने हाड Ugh के लिए तो यहां अन्तर करेंगे तो हो जाएगा घढ़ जाए दीए माइनिस मााइनिस क्या हो जाएगा प्रस हो जाएगा यांप Hash h n2 sqaar – r1 n1 sqaar, टिक है? अभी यहां ध्यान देना, क्या ओ जागा? यह – उद्धरचला जएगा rzh n1 sqaar – rzh n2 sqaar, टिक है? डेलटा इस इकोल टू आपनों जानते हो, यह स्य आपन लेंडा होता है, यह से देखिए च सीच कर गया वन अपान लेंडा इसकोर इसकोर यह बन गया फिस से देखना ना सुरोज कुमार फिस से देखना समझे में आगया आप अगया बिल्कुल है बहुत बहुत अच्छा है कि हो गया समझ में चलो यहां तक क्लिया रहे सभी को तरंगद्यात के लिए यह समीकड़ आ गया अब यहां से कई प्रकार की रिखाएं होती है जिसे लाइमन रेका बामर रेका पास्चन रुका जिसे आप लोग हाइडोजन स्पेट्रम करते हो यही बता देंगे आप पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद कुछ निमेरकल्स है इसके लगाएंगे हम लोग उसके बाद चै है इसना हाइडोजन स्पेट्रम हाइडोजन स्पेट्रम करने के लिए हाइडोजन को गर्म वास्व को कहांच की पात्र में रखा जाता है उसके बाद उससरजीत होने वाले समित विक्रों को इसपेट्रोमीटर के चित पर आप्चित किया जाता है जिससे पर्दे की काली प्रिष्ट पर कुछ चंकिली रेखाये प्राप्त होती है उन रेखाओं को पांच होता है ठीक है समझना हाइडोजन के उत्सरजल इस पे ट्रम को प्राप्त करने लिए हाइडोजन के गर्म वास्प को हाइडोजन का गर्म वास्प लेते हैं गर्म वास्प लेते हैं इस गर्म वास्प को हम लोग कांच की पात्र में रखते हैं कहां पे रखते हैं इस गर्म वास्प को कहां कांच की पात्र में कांच की पात्र में रखते हैं कांच की पात्र में रखने के बाद कांच की पात्र में रखने के बाद उससे उससाजित होने वाले जब कांच की पात्र में रखते हैं तो हम लोग क्या करते हैं वहां से उससाजित होने वाली समस्त्र विक्रिड़ों पर ध् हाइडोजन के गर्म वास्प को एक कांच की पात्र में रखते हैं कहां पर रखते हैं तो यहां से जितना विक्रण निकलेंगे चुकि कोई भी गर्म पानी रखते हो तो वहां से भी वास्प निकलता ने बाद इसे गर्म वास्प को रखें यहां से भी विक्रण बाहर निकले संब्सक्राइब इस पेट्र आप्तित करें गेस्ट मीटर-चीत करें सब्सक्रार प्सक्राउट इससे क्या क्या आप्तित करेंगे इसे स्पेट्रो मीटर के चीत पर आप्तित करेंगे कहां करेंगे स्पेट्रो मीटर के चीत पर आप्तित करेंगे तो वहां पर पांच प्रकार की रिखाएं प्राप्त होती है ठीक है प्राप्त होती है इन पांचों प्रकार की देखाओं के बारे में हम लोग पढ़ेंगे फ वहां से वास्प वहार निकलता है इसी तर से यहां से भी आपका रेडियेशन आपका एक तर से जो है इस यहां से उस सर्जन होगा जो सर्जन होगा उसे स्पेट्रो मीटर के छीत पे रखेंगे तो आपे पांच प्रकार की रेखाये प्राप्थ होंगी उन पांचों प्रकार की रेखाओं के बारे हम लोग अध्यान करेंगे उन पांचों प्रकार की रेखाओं के बारे हम हम लोग क्या करने वाले अध्यन करने वाले हैं उन पांचों प्रकार की रिखाओं के बारे हम लोग अध्यन करने वाले हैं ठीक है अगर काली पिष्ट भूम भी रखा ज्यादा बहुत चमकी लीव निकलती हैं ठीक है उन पांच प्रकार की रिखाओं के बारे हम लोग अध्यन करने वाले हैं कि बिलू कौन को अनुती यह बताएंगे इतना समझ मैं है हाईड्योजन के गर्म वास को हमने कांच में रखा जब कांच में रखा तो आज कुछ वास बाहर निकलेंगी तरह से समय वास्म नहीं निकलती है मतर्व उसका उस्ताजर्ण होता है कि उस्पेट्रोमेटर की रखायों को हमें हम क्या करेंगे इन पांच प्रकार की रखाया राप्त होती है आज से कि कि समझें सभी लोग पांच रखाया राप्त होति है ना कि हम देख नहीं समझें बिल्कुल अब 5 प्रकार की देखाएं समझते हैं ठीक है ये तो आप ही कहानी पूरी होगे ठीक है प्रकार की रहा है कोन कं ऌस रहाँ प्रकार की रिखाओ के बारे मुझाओगा आपके सामने हम spectrum खरीद रहे हैं ठीच रहे हैं ठीखे आपके सामने यह है line 1 दिखाए ज्रान यह है line 2 यह line 3 यह line 4 यह line 5 यह line 6 लाइन देना सभी लोग क्या है इसे हम लोग क्या लिख सकते है यन 1 & 2 & 3 & 4 & 5 & 6 & 7 यन ठीक है अगर देखिए उपर से किसी उजास्तर से उपर से किसी उजास्तर से पहले लाइन में आए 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 तो आए तो आसे लाइटिंग हो गया अभी सभी कर रहे है ठीक है अब कि अब कि अब कि अच्छ कर दो जो अब सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब उपर से किसी भी लाइन में आएगा इसे आपका सेवन से से माल लेते हैं से वन में आ यह सब्सक्राइब यहाश्व से तरह से अगर वहन में आता है तो इसे क्याwarmते लाइमन देखा निअ लाइमन रेखा इसी तरह से चोट जिसे आपका से तूर्जा आजा या फिर हुद वाहे रहा जा तनुमय जा या फूर से टूसे तूमय जा या फिर ठीके-टू में आजा इसे फार । इसे क्रous संख्या होता है इसी तरह से अगर मान लिजिए यहां से इसके उल्टा अगर धिसे फूर में आ जा और यहां स्थ्से इसे क्या कहेंगे इसे ब्रैकेट रहेंगे लास्ट आप समझेगा सभी लोग लास समझे लास समझे का सभी लोग माले ब्रेकट के बाद ऊपर से यहां से ऊपर से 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 आप में या फिर शिस से फाइब मैं इसी काएंगे पूंड देखा फूंड देखा तो ध्यांदेना उचूर जास से पहले कि एक में टू किएगा लाइट को सब्सक्राइब हो गया है कि इंच कर दीजिसर अगर दूसरे में उस्ते बांबर रेखा उचूर जास से तिसरे में आएगा उसे पास्टन रेखा उचूर जास से अच्छचन छोथे माता उसे ब्रफूंड यह कहेंगे तो लाइवन रहा होता है यह लाईमन रहात हमेशाव Mob... इस इस पहलता में और आपका दिल से इस चैतर मैं प्राप्त होता है और बामन रहा कहां पर प्राप्त होता है तीनों कि तीनों और रख्त छेत्र में परास्ट होता है दूह मुझाली चैनी करणी टीनों कि तीनों और घ्लत कर विए नौन त्थ होते हैं तो हिसितर में प्राफ्ट होते हैं यह थिनो चवीट आशन और ते तो लाइमन डेखा के बारें में लिकेगा लाइमन लेहा कि लाइमन रेखा की बारे में लाइमन रेखा के लिए तरग मियान दयात की बात करें तो क्या हो न न अपन लेम्डा इस इकौल टूर तिल यन वन यहां से यहां से बहुत ज्यादा पूछा जाता है वह सबसे लंबी तरंग देट था सबसे चोटी तरंग देट याद कर लिए थे आपको भी याद कर लिए ना चाहिए तो सबसे लंबी तरंग अगर पूछा हैकज highway दूमरिकल दो यहीं से फुछ्पा यहिए फुछता है लंबी तरंग करें लंबी तरंग देट का लम्भी तरंगडेद का बता है और यहां तूवर तो सबसे लम्बी ठीद रखनेंटेंके टो सबसे लंबी तरंग देट होगा और रापर टू रखने पे सबसे लंबी तरंग ciao शालिसंटान वह कितना होता 1912 पर 91 होगा इंजस्टान सबसे छोटी थंदल्यत का प्राप्त होगा जब अंच्छ remote कि अध önce अजय सबसे लिए तर्णेस्ट को mentre ओञे करा कुछ लास चल लाइऄ सब लोक सो रहे आल अब करें कि ढाय्य में रिखा के लिए यहान देना बाहमा रेखा के लिए आप रिखा यहां पर हैडिंग कर लेना वामाыт देंख तू को नियुक्त है सटेगे आ 방 रिखा को परापत होती है दिल से छेत्र में दिल से जाएगा और तरंग्देद के लिए इसका वेलू होता है तीन चार पांच से साथ होता है और लंबी तरंग्देद के लिए इसका वेलू होता है अब इसके बाद हम लोग सरफ पढ़ेंगे किसका लाइमर पास्चन अब हाँ बामर हो गया पास्ट्र के बारे में कहां प्राप्त होता है हमने बता आपको और रख्त में प्राप्त होता है तो पास्चन नेख्ण पास्चन देखा यहां प्राप्त होता आवरत यहां पर यहां पर यहां पर आएगा अब इसकी सबसे लंबी तरंदेर प्राप्त करनी हो तो चार रखेंगे सबसे छोटी तरंदेर इन्फ्रीटी रखने प्राप्त होता है सबसे लंभी तरंदेर पास्चन के लिए 1875 इहिस्थार और सबसे छोटी तरंदेर उता है लाइनर बामर पास्चन ब्रेकेट फूंड दो वावर बत्य है ब्रेकेट के लिए क्या होगा जड़ा बताना ब्रेकेट के लिए एन्वन का बैलू क्या होगा ठीन नहीं यहां पर यहां पर क्या होगा 5-6-7 कुछ भी लिख सकते हो ब्रेकेट के लिए ब्रेकेट के लिए 4 हो जाएगा और यहां पर लंबी तरंदर की बात करें तो इकोल तो 5 तो नहीं आ रहा है उपर से तो नहीं जा रहा है एक ही चीज तो करना है बस कि अब ध्यान देना सभी लोग क्या होगा ध्यान देना सभी लोग झाल झाल के लिए इसका बहुत कम पुछा जाता है यहां तक पूछा जाता आपको लाइमर बावर पांच्छा जाता है लेकिन यह आपको काम है मैं दे रहा हूं खुद से करना सभी लोगे कुछ नहीं करना है पास्ट के लिए एंटू कामान पांच हो जाएगा और इसका छे साथ हो जाएगा फुट के लिए याफ हो जाएगा नहीं चार पास्चन के रिए 3 होगा नहीद में पता नहीं रहे हैं अभी मिल जाएगा सुरज अभी मिल जाएगा तुरंट मिल जाएगा हुआ हुआ है तो यहां आपका यह चैप्टर नमर 12 कंप्लीट होता है अब हम लोग चलेंगे निमेरिकल के साइड में तर जरा निमेरिकल लगाएगा पीडियाप से हां पहले आप जेक्टिव कोशन से उसको दिखा दीजिए फटा फटा आप जेक्टिव बता देता हूं लो कोशन से उसके बाद निमेरिकल चलते हैं ठीक है इसको रभ कर लें सबस्थ रहें तब लगाएगे अब लेकिजाएगे इस चैप्टर को कम्प्लीट करके सोएंगे हम लोग ठीक है कल फिर से एक नया चैप्टर अब हम लोग फिर से नया चैप्टर कोई इसी तरह से वन साट गीचेंगे ठीक है चलिए सर स्टाट कीजिए पहले आप जिट्टी कोशन है लगाएए आगे लगाएए रखह ले मेचे अंत्यक्ति कोशन क करके लगाई लाकी ये लोग खुझे कर लेंगे अपनी से के लगाएथ करा किया कि पताए एक काम करी दिहाए आप सब या बसा इसा कर इनने ने यृए देतेनों इन लोगाई एक ऐसा करी अइगे आख़ी को देते हैं मिमेंगे मिमें कुशन लगा दीजिए बस मुझा किसे नमरोजन लिए पूसिए पॉस्सला बहुत मश्र्ट ऐसे सुखल गsels को ऩार्ण भली दो कोशन करें जाएग दे आपूर्टि करता जो धा इशरी से दो कुम Session तो नमोर वन रोन स्टार्ट कीजिये पढ़ा कीजिये तो ना ऊपर से कब शचा तो गाट वे हॉथे हायडाजजन परमाडू की यह ले कत्शा में गति जूरज़ा क्या होगी? यह ले रिख्शा में गत्टी जूरज़ा क्या होगी? और तिज्जा की है यानवेक अच्छा में गती जूजा क्या होगी पताओ दो भी बिल्कुल भी आ रहा है आप लोगा है जोर सही आ रहा है ठीक है गती जूजा क्या होगी वन अपान फोर पाई अपसाल नाट इसक्वार अपान टू आर कुछा जा सकता है जामे ठीक है तो गती जूजा क्या होगी भी वाला अपसन होगा ठीक है सन्येश कोशन कीजी तो यह सब आइंसर का नकल माल लिए सर इसका बचा करना यह एंसर बताईए प्रेज कीजिए सर बढ़ा कीजी इसको बढ़ा कीजी नम लंबिम लगाई है चलो बढ़ा हाई प्रमाडू के लिए प्रथम कच्छा की तिज्जा 0.53 अंगरिस्टान है तीसरी कच्छा के लिए क्या होगा बताओ किसका गुड़ा करेंगी ऐसे ही कोश गुचिए जाते हैं आर यहीं स्कॉल टू एंड इसकॉर निगेश्टां यहीं पताथ मने अच्छा करूँन पुझा तो तीन इसका हो जाए जाए दिसका हो क्या रखनाना इन हो जाएगा ना इन इटू-0.53 अब इसका नगट अब इसका नहीं कर दिए लो तरिंका तिन्वा सत्ता इस लाश्ट में साथ जिसके आप से वही होगा यानि आप से नमर एक होगा सर नेस्ट कोशन कीजिए कुशन नमर थ्री अटापट कीजिए सब तो देखें अधाय आ रहा है तेज हो गए है यह सब न अ बर्दान बैच में जाएंगे जाएंगे अब ऐसे ही कोशन वैसे बिना पढ़े आता तो नहीं कर पाती होता है उसमें आता नहीं करें सर इतना तेजी से करिएगा कि एंसों न दिखाई थे कुछ लोग नकल मार के अपने आपको तेज बन रहे है यह बता यह कोशन का जवाब बताओ यह कोशन का जवाब तो अभी पढ़ें ने आप लोग बताओ क्या है आडियोन परमारू के मूल अधार से यह नवे कच्छा में है तो मूल अश्तर का कोड़ी सम्वित क्या होगा है एंच अपान क्या हो भी एच अपान टू पाई हां भी वाल आप्सन सही हुआ है चलिए सर नेश्ट कीजिए नेश्ट पेच पे होगा सर नीचे नहीं है नीचे नहीं है लास्ट से ही चलिए सर क्या दस्वी कोच्छन से चार उज्जा अस्तरों के बीच में संक्रमण होती है तो रेखाओं की संख्या क्या होती है तो इस पिट्रम रेखाओं की संख्या क्या होगा चार उज्जा अस्तरों के बीच संक्रमण होता है अभी मैंने बता कि उच्छा संक्रमण की रेखा कैसे ग्याद किया जाता है बताया मैंने आपको तो क्या होगा उज्जा संक्रमण की संख्या क्या होगी च्छ होगा कैसे निकालोगे कैसे निकालोगे बताओ यहन यहन यह अच्छा होगा न होगा बिल्कुल हाँ हाँ सर नेक्ष कोशन कीजी तो कोशन नमर नाइन टेज हो गए है सब हम बैट रहे हैं नाइन कीजी नाइन कीजी ऐसे करिया है क्या एंसोर ना दिखाए दिए एक लिए एक लिए टान यहन बराबर टू से यहन बराबर फोर में हो जाता है तो रिगवर्ण यह तांक आर है तो स्रंगलं तरंग्दैद क्या होगा तो इसका सरंगलं तरंग्दैद क्या होगा यह आप से पूछा है ना करो इसको कैसे करोगे हुआ वे पिर से कराता हूं डेखो यहन बराबर टू से बराबर कैसे का इसे पूछा जाते है से चल्द करसे में नदा एलोट टाओ यहां पर पान टूपर 1 में अब जाएगा ना अब जान देना सभी लोग क्या हो जाएगा नीचे लास लेंगे फोर जाएगा नहीं तो होगा इन टो आर इन टो आर ठीक है तो यहां से अगर कि नहीं होगा यह तो होगा ना अरी स्क्वार होगा ना एक में टेकर दिमाग कहा है ध्यान देना ध्यान देना ध्यान देना ध्यान देना तो आर यहां पर देखेंगे जाएगा अब ध्यान देना सभी लोग आर नीचे 16 हो जाएगा चार माइनस 16 तो आर देखे 16 में से चार जाएगा बार चार 16 तो लग रहा है न कहीं कि क्या दिमार है या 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 पर वन होगा ना चाचो को सूल है तो तीन बटे सूल है और लेवन अपान लेमडा इस इकोल टू क्या हो जाएगा ठीक है तो लेमडा इस इस इक बार गलती हो जाती होती जाती है फ्ली इसको अच्छे से मिटाए तब साप रहता तो लगाने में ठीक रहता है पिलिए सा नेस्ट को कीजिए सा तो झाल झाल का नहीं दीजिए एक काम करो एक काम करो छोड़ जान दो ठीक है नेस्ट आप आई एक निमेर का लाड़ कोशन लखाई ठीक है कॉशन बता है तो किसी उत्तेजी तो संवनें त्वस्ता में रटांड की गति जूच्टा इसका dall 1 बोल्त है इसका कोड़ी समीख जिन कि यह यह बताओ से घ्रि बता रहे थैं को बताओ तो कि उसके ब slip στα ऑ narrative लिरًस्टा इसका साथ самое पूरी समय ज्याद करना है अब आपको यह पता है कि हमने बताया हमेशा डेल्टा यी डेल्टा यी का बैलू कितना ज्याद करेंगे सब्सक्राइब करेंगे यहां पर तेजी दवस्ता में लेटान की उर्जा कितना पता है इसका उर्जा अंतर है यह आपका फार्मुला इतना इसका वालू 3.4 इलेटान बोल्ट के बराबर है तो माइनस 3.4 इलेटान बोल्ट के बराबर यह से कटेगा 3.6 3.4 से कटेगा तो यहां पर कितना आएगा थना चाव को 24 हरगा थना आएगा तो क्या आए बताओ है तो मत्रहिए अऐ है आप किया कि आपन सीक्वार्मुल्ट क्या होचने है तेरा वालू कि इतना दत्था tbsp अ एक वमधिन क्या पैलू पॉइंट्स होचने और यह कट जाएगा और हो जाएगा जाएगा इसका वेलू यह घ्याद करना कोडिशविक आजाएगा, कि इसका वेलू यह घ्यात करना कोडिश अजाएगा नहीं जाने लिए और इसको लेशन है कि आ ऐसा कर ये जाने देटा है तब ही को संस तो इजी है है थीक जबी कोसे नीजी है और मैं सलूपन भी दिया हूं यह लोग खुद लगा लेंगे जो डॉट होगा डॉट क्लास में मतलब डॉट होगा कभी पूछ लेंगा हम ठीक है तो जान देजिए ठीड धिखा दीजिए पूरा जीक है और यह पूरा नोट से ठीक है यह आपका इस तरह से पूरा है ठीक है समझे और यह पूरा है ठीक है चलिए हो गया है यहाँ तक आप सभी का हुआ है तो यह बात समझेगा यह चैप्टर पूरी तरस्ता आपका कंप्लीट है हाँ तो क्या करना है इस चैप्टर के कोशन की थोड़ा प्रैक्टिस करनी है ठीक है कोई डावट हो रहा हो तो उससे पूछ लेना ठीक है कोई दिक्कत नहीं आएगी मुझे मालू में बस आप कोई भी कोशन लगाने से पहले इस चैप्टर के समझ के लगाना सभी लोग ठीक है हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं होगी ठीक है तो सभी को जैमा सरसुती पूरा यह आपका चैप्टर कंप्लीट हुआ चैप्टर नुवर बार है आप सभी लोग मस्त होके पढ़ए किजिए निशी दुप से माह सरसुती आपकी मेनत का सही फॉल देंगी आपको परसान नहीं होना है ठीक है ना